सबीहा आपमें से बेहद कम लोग हैं जो इस नाम से वाकिफ होंगे लेकिन आपने इन्हें 1992 में रिलीज़ी फिल्म खिलारी में जरूर दिखा होगा अक्षे कुमार, आईशा जुलका, दीपक तिजोरी स्टारर उस फिल्म में सबीहा भी एक एहन रोल में थी फिल्म में सबीहा की चाकु मार कर हत्या कर दी जाती है और फिर इसी के इर्दगिर्द फिल्म की सारी कहानी घुमती रहती है अब शायद आपको याद आगया होगा कि हम किस एक्ट्रिस की बात कर रहे हैं जिहां दोस्तों किस्सा टीवी आज आपको सबीहा की कहानी बताएगा जो की एक छोटे से टाइम स्पैन के लिए ही सही लेकिन बोल्यूड के बड़े नामों में शुमार हुआ करती थी सबीहा की कहानी हम अपने एक सब्सक्राइबर की खास रिक्वेश्ट पर लेकर आए हैं यूं तो सबीहा के बारे में बहुत जानकारियां हमें नहीं मिल पाई हैं पर जितनी भी जानकारी हम जुटा पाए हैं उससे आप सबीहा के बारे में काफी कुछ आज जान जाएंगे सबीहा का जन्न किस तारीक को हुआ था ये तो पता नहीं चल सका लेकिन इतना जरूर पता चल पाया है कि ये साल 1971 में पैदा हुई थी इनकी मा का नाम था अमिता और वो पुराने दौर की बॉलिवड की एक मशहूर अदाकारा थी शम्मी कपूर के साथ फिल्म तुमसा नहीं देखा में सबीहा की मा अमिता को लीड रोल निभाने का मौका मिला था कुछ और बड़ी फिल्मों में काम करने के बावजूद अमिता का फिल्मी करियर कभी भी उस उंचाई पर नहीं पहुँच सका जिसका ख़ब हर एक्टरिस देखती है आखिरकार अमिता ने फिल्मों से खुद को अलग किया और एक्टर डारेक्टर कामरान खान से शादी कर ली अमिता कामरान खान की दूसरी बीवी थी अमिता से पहले कामरान ने में का इरानी से शादी की थी इस तरह सबीहा साजिद और फराखान की सोतेली बेहन है सबीहा का फिल्मे करियर शुरू हुआ था साल 1986 में इनकी पहली फिल्म थी अनोखा रिश्टा सबीहा इस फिल्म में लीड एक्टिश थी और ये फिल्म काफी बोल्ड फिल्म थी इस फिल्म की शूटिंग के दोरान ही सबीहा ने मीडिया में कुछ ऐसा कहा था कि फिल्म इंडिस्ट्री में संसनी फैल गी थी दरसल सबीहा ने राजेश खन्ना पर इलजाम लगाया कि फिल्म की शूटिंग के दोरान राजेश खन्ना ने उनके साथ अनुचित बरताओ किया और उन्हें काफी हैरिस किया राजेश खन्ना जैसे बड़े सितारे पर लगे इस इल्जाम से हर कोई हैरान था लेकिन इस पूरे वाकिय का सबसे बुरा असर खुद सभीहा पर ही हुआ सभीहा ने राजेश खन्ना के खिलाफ पुलिस में कोई शीकायत नहीं की नतीजह ये हुआ कि फिल्म इंडेश्टरी में ये बात फैल गई कि सभीहा ने खुद को मीडिया में लाने के लिए राजेश खन्ना पर जोटा इल्जाम लगाया है लोगों ने सबीहा को फिल्मों में काम देना बंद कर दिया मजबूरन सबीहा को बी-ग्रेड फिल्मों की तरफ रुख करना पड़ा कयामत की रात और सौने की जंजीर नाम की उनकी दो बी-ग्रेड फिल्में आई जिनमें ये लीड अक्टरिस के रोल में थी लेकिन बी ग्रेड फिल्मों में भी इने कुछ हासिल नहीं हो पा रहा था बी ग्रेड फिल्मों में जब सबीहा की बात नहीं बनी तो एक बार फिल से उन्होंने बड़े बजट की फिल्मों की तरफ रुख किया हाला कि अग तक वो वक्त गुजर चुका था जब सबीहा को कोई मेन हिरोईन के तौर पर अपनी फिल्म में लेता खुद सबीहा को भी इस बात का एहसास था सो उन्होंने B-grade फिल्मों में लीड रॉल करने से बहतर बड़े बजट की फिल्मों में छोटे रॉल करना समझा 100 Days, खिलारी, जालिम और जैविकरांता जैसी कुछ बड़ी और सुपर हिट फिल्मों में ये छोटे किरदारों में ही दिखी इन में सबसे प्रमुक थी फिल्म खिलारी, जिसमें ये वो कोलेज स्टूडेंट बनी थी जिसकी हत्या एक ट्रिप पर कर दी जाती है कुल मिलाकर अपने फिल्मे करियर में सबीहा ने 10 से 12 फिल्मों में ही काम किया इनकी आखरी फिल्म थी जैविकरांता जो की 1995 में रिलीज हुई थी कहा जाता है कि इस फिल्म के बाद से ही सबीहा को नहीं देखा गया वो कहा गई किसी को कुछ मालूम नहीं चल पाया सालों बाद एक मैगजीन में सबीहा के बारे में एक लेक छपा था उस लेक में बताया गया था कि फिल्में छोडने के बाद सबीहा ने कुछ सालों तक मुंबई में ही जुलरी डिजाइनर की हैसेद से काम किया था उसके बाद ये किसी गल्फ कंट्री के एरलाइन कमपनी में काम करने विदेश चली गई थी सबीहा के बारे में इतनी ही जानकारी हमें मिल पाई है काफी तलाशने के बाद भी हमें सबीहा के बारे में और कुछ पता नहीं चल पाया ऐसे में हम बस इतना ही कहेंगे कि सबीहा जहां भी हो सही सलामत हो अपने छोटे से फिल्मी करियर में सबीहा ने अपने कई फैंस बना लिये थे वो फैंस आज भी सबीहा को याद करते हैं और उनके बारे में जानना चाहते हैं इसा टीवी उन्मीद करता है कि जल्द से जल्द सभीहा के बारे में और भी बहुत कुछ जानने का मौका मिलेगा जय हिंद